एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, principles of management. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट। वेटेज इसको वही है, सेम टू सेम मैनेजमेंट की तरह, ऑलमोस्ट फाइव मार्क्स का वेटेज है इसका। तो ध्यान से समझना, आज इस चैप्टर को फिनिश तो नहीं कर पाएंगे क्योंकि काफ़ी बड़ा है और आराम आराम से मुझे कराना है इसको, लेकिन हाँ ये श्योर है कि अगली क्लास में प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट चैप्टर जो है वो हम फिनिश कर देंगे, डोंट वरी। क्लियर है? अ, इस पूरे मंथ के अंदर जो ये चल रहा है, अभी अक्टूबर चल रहा है, इस पूरे मंथ के अंदर चार चैप्टर हमारे ख़त्म हो जाने हैं, डोंट वरी, चार चैप्टर हम लोग बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। और अभी जो दिवाली का या फिर जो ये लास्ट टाइम कुछ है, दिवाली तो खैर अगले मंथ है, उससे पहले इसी महीने भी एक दो दिन ऐसा मिलेगा जब आपके स्कूल वगैरह की छुट्टी होगी, तो मैं उसमें एक चैप्टर आपको और करा दूंगा। तो चार चैप्टर हम ख़त्म कर देंगे और चारों चैप्टर का टेस्ट जो है वो होने वाला है, तो आप रेडी हो जाओ। एमसीक्यूज़ मैं भेज दूंगा चारों चैप्टर के, वो देख लेना आप। और वन टू फोर चैप्टर जो मतलब कि वन थर्ड सिलेबस है पूरी की पूरी किताब का, वो हमें ख़त्म करना है। सो बी रेडी। अभी हम शुरू करते हैं बिना लेट करे। प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट नोट्स मैंने भेज दिए हैं व्हाट्सएप पे, तो स्टार्ट करते हैं प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट। क्लास देखो, सबसे पहली बात आपको ये पता होना चाहिए कि प्रिंसिपल्स होते क्या हैं। क्लास प्रिंसिपल्स यानी कि सिद्धांत, समझ रहे हो बात को? प्रिंसिपल्स आप समझते ही हो, सिद्धांत। तो मैनेजमेंट को करने के लिए भी कुछ प्रिंसिपल्स हैं, कुछ सिद्धांत है। जैसे साइंस में प्रिंसिपल होते हैं ना, उसी तरीके से मैनेजमेंट को करने के लिए भी कुछ प्रिंसिपल्स हैं जिनका हमको ध्यान रखना है। ओके, तो होते क्या है, management principles are the statements of fundamental truth. यानी कि एक बात तो पक्की है कि जो मैनेजमेंट प्रिंसिपल है वो फंडामेंटल ट्रूथ है, यानी कि वो गलत नहीं है, वो बिल्कुल ट्रू है, ट्रूथ है। ओके, हाँ आप कह सकते हो rule regulation which helps the managers for taking the managerial actions and decision. कुल मिला के क्लास मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स जो है कुछ ऐसी सच बातें हैं, कुछ ऐसे रूल्स हैं, कुछ ऐसे टेक्निक हैं जो मैनेजर की मदद करता है मैनेजमेंट में डिसीजन लेने के लिए, कोई एक्शन लेने के लिए। अगर हम उन रूल्स को, उन प्रिंसिपल्स को, उन सिद्धांत को पढ़ेंगे, समझेंगे, तो कहीं ना कहीं हम अच्छे से मैनेजमेंट कर पाएंगे, हम एम्प्लॉयज़ को अच्छे से संभाल पाएंगे, उनको मोटिवेट कर पाएंगे, ताकि वो ऑर्गेनाइजेशन का गोल एफिशिएंटली और इफेक्टिवली अचीव कर सकें। क्लियर है यहाँ तक? तो ये मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स होता है। अब कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, नेचर हो चाहे फीचर हो, तो सबसे पहला जो फीचर है वो जनरल गाइडलाइंस। क्लास जो मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स है ना, वो गाइडलाइन है। बच्चों गाइडलाइन होता क्या है? जो आपकी मदद करता है, आपको गाइड करता है आपके गोल तक पहुंचने में, उसको बोलते हैं गाइडलाइन। ध्यान रखना, जरूरी नहीं है कि मैनेजमेंट प्रिंसिपल अगर आप फॉलो करोगे तो आप सक्सेस मिल जाएगी आपको, ये कोई डैम श्योर नहीं है। हाँ, लेकिन ये है कि अगर आप इन प्रिंसिपल्स को सही तरीके से आप फॉलो करोगे, समझ रहे हो बात क्लास, तो आपको जरूर कहीं ना कहीं फायदा होगा। These principles are guidelines, not static statements. ये सिर्फ गाइडलाइन है, कोई फिक्स स्टेटमेंट नहीं है। It means, it means blindly you can not apply these statements in any situation. यानी कि आपको मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स जो हैं, सिद्धांत जो हैं, वो सिचुएशन टू सिचुएशन अप्लाई करना पड़ेगा। आप आँख बंद करके इन प्रिंसिपल्स को अप्लाई नहीं कर सकते। सिचुएशन चेंज होगी तो मैनेजमेंट का प्रिंसिपल भी क्या होगा, वो चेंज होगा, दूसरा प्रिंसिपल लगेगा। तो मैनेजमेंट प्रिंसिपल का क्या है क्लास, वो जनरल गाइडलाइंस है। अगला है फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल मतलब जो, मतलब एक तरीके से कह सकते हो जो चेंज होता रहता है। Management principles are flexible in nature, these can be applied differently under the different situation. Class जो मैनेजमेंट के सिद्धांत हैं जो हम आज पढ़ेंगे भी, तो इन प्रिंसिपल्स को आप अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग तरीके से लगा सकते हो। क्लियर है क्लास? यानी कि आप अलग-अलग सिचुएशन के लिए अलग-अलग प्रिंसिपल का इस्तेमाल करोगे। ओके, अगला है class form by practice and experiment. अब ये सिद्धांत जिस इंसान ने बनाए हैं, जिसने ये सिद्धांत बनाए हैं ना क्लास, उसने कंटिन्यूअस इसकी प्रैक्टिस करी है, कंटिन्यूअस एक्सपेरिमेंट किया है और उसके बाद जाके कहीं इन प्रिंसिपल्स को बनाया गया है। So management principles are form by practice, experiments. Management principles are develop, ये जो प्रिंसिपल बनाए जाते हैं ना, डेवलप किया जाता है after a deep and continuous research work. Bar bar employ के ऊपर एक प्रिंसिपल को लगाया जाता है, अलग-अलग एम्प्लॉय के ऊपर लगा के कंटिन्यूअस वॉच करते हैं, देखते हैं, नज़र रखते हैं और उसके बाद ही कहीं, उसके बाद ही कहीं इन प्रिंसिपल्स को डेवलप किया जाता है। They are not develop overnight, proper observation and experiment are conducted before developing them. तो जितने भी सिद्धांत बनाए गए हैं जो हम इस पूरे चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे, उन्हें क्लास कंटिन्यूअसली, अ, इवालुएट करके, स्टडी करके ही बनाया गया है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी बना दिया, ठीक है। फोर्थ पॉइंट, यूनिवर्सल एप्लीकेबल, यानी कि एप्लीकेशन जो है मैनेजमेंट प्रिंसिपल का वो हमेशा के लिए होगा, हर जगह होगा। Management principles are universal in nature, these can be applied to all type of organisation. ये जो परवेसिव है या यूनिवर्सल फेनोमेनन है, ये आपने मैनेजमेंट के अंदर भी पढ़ा, हर टाइप के कोऑर्डिनेशन में भी पढ़ा आप लोगों ने, तो हर टाइप की ऑर्गेनाइजेशन के लिए मैनेजमेंट प्रिंसिपल आप लगा सकते हो। लाइक डिवीजन ऑफ वर्क, आप सबको पता है डिवीजन ऑफ वर्क होता क्या है कि काम को बांट देना। अब ये जो प्रिंसिपल है क्लास डिवीजन ऑफ वर्क, ये हर जगह अप्लाई होता है, घर में, स्कूल में, आप, आप, आप जब गेम खेलते हो तो भी हर जगह, चाहे प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो चाहे नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो, डिवीजन ऑफ वर्क का मतलब क्या है, जिस इंसान को जिस काम में मजा आता है, जिस काम में वो एक्सपर्ट है, उसको उसी तरीके से काम बांटो। आप सारा का सारा काम किसी एक इंसान को मत दो। घर में भी ऐसे होता है ना क्लास कि भाई थोड़ा काम तुम करोगे, थोड़ा काम तुम करोगे, थोड़ा काम तुम करोगे, तो काम बट जाता है, जिसकी वजह से हम इजीली गोल को अचीव कर सकते हैं। तो ये जो काम को बांटने वाला है प्रिंसिपल डिवीजन ऑफ वर्क, ये सिर्फ बिजनेस में नहीं, हर जगह अप्लाई हो सकता है। इसीलिए हम कहते हैं क्लास इसको, ये जो डिवीजन ऑफ वर्क है, ये जो प्रिंसिपल है, ये यूनिवर्सल इन नेचर है, यानी कि परवेसिव है। ओके, फिफ्थ पॉइंट क्लास, ये जितने भी सिद्धांत बनाए गए हैं, आपको पता है कैसे कैसे बनाए गए हैं, कंटिन्यूअस प्रैक्टिस से, एक्सपेरिमेंट से कंटिन्यूअस बनाए गए हैं। तो इनका ना कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप होता है, यानी कि as you all know that management principles are developed after the continuous practice and research work, so these are based on cause and effect. That means these principle tell us if a particular principle is applied on a particular situation, what might be the effect. Plus cause and effect का मतलब क्या है कि अगर हम किसी सिद्धांत को लगाएंगे तो उसका कारण क्या होगा, उसका इफेक्ट क्या होगा, उसका कॉज क्या होगा और उसका इफेक्ट क्या होगा। तो इसको बोलते हैं कॉज एंड इफेक्ट। ऐसा नहीं कि वो बताएगा नहीं, वो बताएगा अगर आप इस प्रिंसिपल को लगाओगे तो क्यों लगाओगे और इसको लगाने से इसका इफेक्ट क्या होगा, ये सारी बातें आपको मैनेजमेंट प्रिंसिपल बताएगा। बच्चों देखो, मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ, आप लोग इसे याद करने में बिल्कुल भी जल्दीबाजी मत करना। आप आराम से 15 मिनट 20 मिनट देकर इन 5 पॉइंट को याद करना, फिर एक दूसरे को सुनाना। अगर आप क्लासमेट्स मिलके तैयारी करते हो, एक पॉइंट वो आपको सुनाएगा, एक पॉइंट आप उसको सुनाओगे, और उसके बाद इसे कॉपी पे लिखना भी। यानी कि एक बार अ-, अगर आपके पास कोई दोस्त नहीं है सुनाने के लिए, शेयरिंग करने के लिए, तो आप खुद ही अपने आप से बात करके इसका ये फर्स्ट पॉइंट, इसका सेकंड पॉइंट, आप बार-बार इसे रिवीजन करना। मैं रिपीट कर रहा हूँ क्लास, आपको हर सब्जेक्ट में बराबर इंपॉर्टेंस देनी है, हर सब्जेक्ट 100-100 नंबर का ही है। तो इनके 5 पॉइंट मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स जो हैं वो है क्या, उसके फीचर, नेचर, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इनको अच्छे से याद करना है। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट। बच्चों मैंने पहले भी आपको बताया है कि इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंस का मतलब है बेनिफिट। अगर, अगर आप क्लास मैनेजमेंट प्रिंसिपल को फॉलो करोगे, अब वो प्रिंसिपल कौन-कौन से हैं बार-बार दिमाग में आ रहा होगा तो मैं पढ़ाऊंगा आपको, आज ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो अगर आप मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स को, सिद्धांत को फॉलो करोगे तो उसका फायदा क्या होगा।
सबसे पहला फायदा, ये साइंटिफिक डिसीजन है। बच्चों साइंटिफिक डिसीजन कहते किसको हैं? Management principles are scientific decision, it means these are made with proper logic, यानी कि जो सिद्धांत बनाए गए हैं, प्रिंसिपल बनाए गए हैं, वो प्रॉपर लॉजिक है उनमें, रीजन है, फैक्ट है। मतलब ऐसे ही नहीं बना दिया गया कुछ भी, प्रॉपर लॉजिक है, रीजन है, फैक्ट है, एक्सपेरिमेंट है, कंटिन्यूअस प्रैक्टिस है, उसके बाद बनाया गया है। तो जो भी इसका रिजल्ट आएगा ना वो साइंटिफिकली प्रूव होगा। So this principle helps the manager to take scientific decision. तो कुछ भी जैसे कभी होता क्या है ना, कई बार क्या होता है मैनेजमेंट ना अपनी इच्छा से डिसीजन ले लेता है। क्यों? क्योंकि वो मालिक है। मा-, मालिक को लगता है कि मैं इस काम को दो घंटे में कर सकता हूँ, तो वर्कर से कहता है सब इस काम को दो घंटे में करो। मालिक, अ, अ, जो है वो एक बार रेस्ट लेता है पूरे दिन भर में, तो वो हर एक एम्प्लॉय कहता है कि नहीं आप ही एक बार रेस्ट लो, मैं भी तो एक बार रेस्ट लेता हूँ, आप दो बार क्यों रेस्ट लोगे, टी ब्रेक नहीं होगा, सीधे लंच होगा। तो ऐसी समस्या आ सकती है मालिक के साथ। तो मालिक को कभी भी ये नहीं सोचना है कि मैं क्या समझता हूँ, मेरे अकॉर्डिंग क्या नहीं सोचना है। उसको जो साइंटिफिक प्रिंसिपल बनाए गए हैं, जो साइंटिफिकली प्रूव हैं, वो डिसीजन आपको मैनेजमेंट प्रिंसिपल, प्रिंसिपल में मिलता है। तो management principles are scientific decision. ये क्या देता है क्लास? गाइडलाइन। ये अभी याद करा दूंगा, देखना आपको कैसे याद होगा। पहला क्या बताओ? Scientific decision. दूसरा, ये गाइडलाइन देता है मैनेजर को, हमने पहले ही पढ़ा था बच्चों। गाइडलाइन का मतलब क्या है कि जैसे मान लो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, तो मैं आपको गाइडलाइंस दे रहा हूँ, पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, पढ़ाई कैसे करनी है, लर्निंग कैसे करना है, इवेलुएट कैसे करना है, खुद को सेल्फ इवेल्युएशन कैसे करना, सब कुछ। पर क्या गारंटी है कोई कह दे, कोई बच्चा अगर मुझसे ये कह दे कि सर आप जो है गारंटी ले लोगे मेरे पास होने की, बच्चों गारंटी ये नहीं देता है। मैनेजमेंट प्रिंसिपल गारंटी नहीं देगा, सिर्फ गाइडलाइन है। गाइडलाइन का मतलब क्या है? आपको रास्ता दिखाया जाएगा, आपकी मदद की जाएगी, आपके साथ जो है चलना है, लेकिन गारंटी कोई नहीं दे सकता, क्योंकि आप पेपर में जाओगे और कॉ-, कॉपी पेन खाली छोड़ के आ जाओगे, कॉपी में लिखोगे नहीं तो कैसे कोई पास होगा। तो कहने का मतलब है मैनेजमेंट की जो प्रिंसिपल है, सिद्धांत है, वो आपको गारंटी सक्सेस नहीं देता है कि अगर आप इनको फॉलो करोगे तो गारंटी सक्सेस मिलेगी। हाँ, लेकिन गाइडलाइंस जरूर देती है मैनेजमेंट प्रिंसिपल, जो आपकी मदद करती हैं आपके गोल को अचीव करने में, अगर आपने, आपने उसे सही सिचुएशन में सही प्रिंसिपल लगाया तो। एग्जाम्पल, एक सिद्धांत हम पढ़ेंगे आज जिसको बोलते हैं इक्विटी। क्लास इक्विटी मतलब क्या होता है? Equal treatment. आपने हर एम्प्लॉय के साथ बराबर का वो ट्रीटमेंट रखना है, बराबर का रिलेशन रखना है, आपने भेदभाव नहीं करना। लेकिन अगर आपने किसी एम्प्लॉय के साथ भेदभाव किया, भेदभाव अलग-अलग तरीके से हो सकता है, जेंडर बेसिस पे, मेल फीमेल के बेसिस पे, या भेदभाव क्लास हो सकता है क्लास रीजन के बेसिस पे, या जैसे मान लो कि नेशनलिज्म के बेसिस पे, या ये मेरे गांव का आदमी है, ये मेरा दोस्त है। अगर आपने ऐसे कोई भेदभाव किया तो आपका बिजनेस जो है वो डिक्लाइन करेगा, एम्प्लॉय डिससेटिस्फाई हो जाएंगे, छोड़ के चले जाएंगे, कंपनी की बैड इमेज बिल्डिंग बनेगी और आपका गोल भी टाइम पे अचीव नहीं होगा।
तो इन प्रिंसिपल को लगाना है आपने, लगाओगे इन प्रिंसिपल्स को तो आपको कहीं ना कहीं फायदा जरूर होगा। अगला पॉइंट है फुलफिल्स सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। पहला पॉइंट क्या था बताओ क्लास? साइंटिफिक डिसीजन। पहला पॉइंट क्या था? Scientific decision. दूसरा पॉइंट क्या था class? Guideline, it provide guideline to the manager, so ताकि क्लास वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरा कर सकें। बच्चों मैनेजमेंट चैप्टर में मैंने आपको पढ़ाया हुआ है कि किसी भी मैनेजर का तीन रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। सबसे पहला उसका जो ड्यूटी है वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए है, उसके बाद उसका जो है पर्सनल है, उसके बाद सोशल है। तो सोशल ऑब्जेक्टिव जो है, भैया तुम जिस समाज में रहते हो तुम्हें उस समाज को ग्रो करना है, उस समाज के लिए कुछ करना है। जैसे उनको अच्छा सामान बेचना है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करना है, इकोनॉमिक ग्रोथ में वेल्थ कर, अ, मतलब कि इकोनॉमिक वेल्थ में आपको कंट्रीब्यूट करना है, आपने पॉल्यूशन बिल्कुल नहीं करना है। ये सारी चीज़ें आपकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स कहीं ना कहीं आपकी मदद करते हैं ताकि आप सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा कर सको। Management principles play an important role in fulfilling the social responsibility towards society. Manager must do something for society. तो मैनेजर को कहीं ना कहीं सोसाइटी के लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए। ओके, तो तीन पॉइंट कौन कौन से हैं, एक बार रिवीजन करते हैं, आप लोग मेरे साथ साथ रिवीजन करो। पहला पॉइंट साइंटिफिक डिसीजन, दूसरा point guidelines to the manager, तीसरा पॉइंट फुलफिल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, चौथा point optimum utilization of resources. अब बचपन से ही आपके घर वाले आपको कहते होंगे बेटा पैसा वेस्ट मत करो, बिना फालतू के खर्चे मत करो। ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज का मतलब क्या है कि रिसोर्सेज हमारे लिमिटेड हैं, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो कोई सामान हो, चाहे वो रॉ मटेरियल हो, वो लिमिटेड है। तो आपने उसका इस तरीके से इस्तेमाल करना है ताकि आपको फायदा सबसे ज़्यादा हो। Management principles help the manager to reduce the cost. आपकी लागत को कम किया जाएगा by optimum utilization of resources. Management principle helps to remove the wasteful movement. आपको पता है क्लास, हम बहुत सारी ऐसी मूवमेंट कंपनी में करते हैं जो वेस्टफुल है, बेमतलब का। यहाँ से आप लोग क्या करते हो स्कूल में, बिना बात के वॉशरूम जाने के बहाने निकल जाते हो क्लासरूम से और यहाँ वहाँ घूमते हो, इसकी क्लास में उसकी क्लास में यहाँ। ये जो मूवमेंट है ये वेस्टफुल मूवमेंट है, इससे कोई फ़ायदा आपको नहीं होगा। तो इन सबको मैनेजमेंट प्रिंसिपल इसी तरीके से, तो आपको मैंने स्कूल का एग्जांपल दिया, उसी तरीके से कंपनी में भी कई बार एम्प्लॉय मालिक के आने के बाद ही काम करता है और देखता है, वो देख रहा है तो काम करता है, अदरवाइज बैठता है, अच्छे से काम नहीं करता, कंपनी के रिसोर्सेज को वेस्ट करता है, कंपनी की चीज़ों को अपने घरेलू काम में इस्तेमाल करता है। ये सारे वेस्टफुल मूवमेंट जो है इनको हटाने की कोशिश करता है management principle. And setting of standard time to complete a task. Plus standard time समझते हो ना, एक ऐसा टाइम जिसमें हम काम को पूरा कर सके। अगर कोई फर्नीचर बना रहा है तो दो घंटा एक स्टैंडर्ड टाइम हो गया, दो घंटे में फर्नीचर बन जाएगा। क्लियर है?
लास्ट क्लास क्लास क्या है? Meeting changes in the environment. अगर हमारे वातावरण में कोई चेंज आया, अगर हमारे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में कोई चेंज आया, तो हम उस चेंज को अपने इंटरनल एनवायरनमेंट में भी अप्लाई करेंगे। इसको बोलते हैं meeting changes in the environment. Her businessman जो है, every businessman has to make changes in the organization according to the changes take place in the business environment. मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, कोरोना वायरस के चलते, कोरोना वायरस के चलते आप टीवी में देखना, चाहे कोई साबुन हो, चाहे कोई क्लास हैंड सैनिटाइजर हो, वो हमेशा ये कहते हैं कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो 99.9% जर्म्स को क्लियर करेगा। उनको पता है, मान लो एक साबुन है, लाइफ बॉय साबुन है। अब ये लाइफ बॉय साबुन को पता है मैं नॉर्मल साबुन के लिए बोल बेचने के लिए बोलूँगा कोई खरीदेगा नहीं। मैं अगर मैं साबुन में ये लगा दूँ कि ये कोरोना से लड़ता है या इसमें रोग जिसमें जो है कहीं ना कहीं ऐसे एंटी जो प्रोडक्ट हैं या कोई केमिकल है जिससे आपके हाथ साफ रहते हैं, आपको कोरोना नहीं होगा, तो मुझे बताओ लाइफ बॉय ज़्यादा बिकेगा ना अगर इस चीज़ को ऐड कर देंगे। प्रोडक्ट वही है, पता है कितना खेलते हैं ये लोग, सामान वही, सब कुछ वही, उसमें कोई चेंज नहीं करते, सिर्फ ये चेंज करते हैं एडवर्टीजमेंट में। यानी कि एडवर्टीजमेंट चेंज कर दो, माल वही बेच दो, यही तो फायदा है क्लास ऐड का। तो ऐड करके वही सारी चीजें ये लोग क्या करते हैं, बेच देते हैं। साबुन सेम वही है, पैकेट अलग है, पैकेट के ऊपर जो है, पैकेट के ऊपर बोल दिया कि इट किल कोरोना, बस इस हिसाब से बस माल धड़ाधड़ बिकेगा इनका, क्योंकि लोगों को लगेगा कि हम और कोई साबुन लेंगे क्या फायदा, इससे अच्छा लाइफ बॉय ले लेते हैं, इससे अच्छा डेटॉल ले लेते हैं। तो ये प्रोडक्ट में कोई चेंज नहीं करते, प्रोडक्ट में कोई चेंज नहीं करेंगे। ये क्या करेंगे, वो जो मार्केट में चाहिए। एग्जाम्पल, अगर मान लो इंडिया चाइना इसकी लड़ाई की बात चलने लगे, इंडिया पाकिस्तान लड़ाई की बात चलने लगे, तो ये लोग क्या करते हैं, इस नाम से भी जो है अपना बिजनेस करना चालू कर देते हैं। एग्जाम्पल, टाटा बोलेगा देश का नमक। अब जब देश का नमक बोल रहा है टाटा, तो कहीं ना कहीं लोगों को लगता है कि यार मैं देसी हूं, मैं देश का हूं, मैं इंडियन हूं, तो मैं खरीदूंगा। दूसरा, देश, देश जैसे जो फौजी वगैरह होते हैं, आपको पता है इनके लिए भी मार्केटिंग की जाती है। जो आर्मी वगैरह होते हैं ना, आर्मी ऑफिसर्स जो होते हैं क्लास, चाहे वो किसी भी प्रकार के हों, तो उनकी भी ये लोग, जैसे मान लो एक बाइक वाले का ऐड आता है, वो एक फौजी बाइक चला रहा होता है, बोलता है देश की पसंद है ये, ये मेरी, तो उसमें कहीं ना कहीं लोगों को ऐसा अंदर से मोटिवेट किया जाता है कि नहीं भाई हम भी देश, हम भी देशभक्त हैं, तो हम भी ये चीज़ खरीदेंगे। तो यानी कि जो मार्केट में चलेगा उसको ये लोग क्या करेंगे, बेचना चालू कर देंगे। तो जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में चेंज आ रहा है, लाइक नोटबंदी हो गई, नोट बंद हो गया, उसके बाद क्या हुआ, इन लोगों ने ऑनलाइन पेमेंट लेना स्टार्ट कर दिया कि हमें ऑनलाइन चाहिए। तो यार ये क्या है, अगर कोई उस टाइम बोलेगा, अगर नोटबंदी के टाइम पे कोई कहता नहीं मैं ऑनलाइन नहीं लूंगा, तो क्या उसका बिजनेस इतना अच्छे से चल पाएगा? नहीं चल पाएगा। क्यों? क्योंकि क्लास जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में चेंज है आपको उसे इंटरनल एनवायरनमेंट में लागू करना पड़ेगा और बिजनेस एनवायरनमेंट आपको यही सिखाता है। Principle of management, sorry principle of management आपको यही सिखाता है कि जो भी बाहर बदलाव आए हैं आप उसके, जैसे मान लो सरकार बोलते है प्लास्टिक बैन, तो क्या आप अभी प्लास्टिक की चीज़ें बेचोगे? बिल्कुल नहीं बेचोगे। जो बाहर चेंज आएगा उस हिसाब से हम अपना चेंज क्या कर देंगे, अंदर कर देंगे। क्लियर है क्लास बच्चों? यहाँ तक कोई डाउट, किसी को दिक्कत परेशानी फटाफट बता दो, आगे चलते हैं इसके बाद। क्लियर है ना क्लास सबको? चलो गुड, अब आगे आ जाओ। अब देखो ये पूरा का पूरा मैं आपको इन शॉर्ट में एक सेंटेंस के थ्रू मैं आपको याद करा देता हूँ, एक सेंटेंस के थ्रू ये पूरा याद हो जाएगा। एक बार क्लास इसको चेक करो। Management principles, management principle are those scientific decision, ध्यान रखना, management principles are those scientific decision which provide, management principle वो साइंटिफिक डिसीजन है जो मैनेजर्स को गाइडलाइन देता है ताकि वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा कर सकें, रिसोर्सेज को कम से कम वेस्ट करें और जो भी चेंज हो रहा है मार्केट में उसको अडॉप्ट कर सकें। ठीक है, तो आप मेरे साथ साथ बोलो, management principles are those scientific decision, management principle वो साइंटिफिक डिसीजन है जो मैनेजर्स को गाइडलाइन देता है ताकि वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा सकें, रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करे और जो भी चेंज हो रहा है एनवायरनमेंट के अंदर उसको ये क्या कर सके, अडॉप्ट कर सके। बाहर जो बदलाव आएगा हम उसी तरीके का बदलाव करेंगे। अच्छा एक और चीज़ एग्जांपल देता हूँ। कुछ दिन पहले मोदी जी ने अपने भाषण में एक वर्ड का यूज़ किया था जिसका नाम है सेल्फ रिलायंस। कहने का मतलब क्या, आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर भारत, लोकल को वोकल। क्लियर है क्लास यहाँ तक? तो ये जो मोदी जी ने कहा, ये इसका मतलब ये है कि हमें जो प्रोडक्ट परचेज करना है वो कोशिश करना है कि हम देश की चीज़ें खरीदें। आप भी इस देश में रहते हो, मैं भी इस देश में रहता हूँ, मैं आपका प्रोडक्ट खरीदूंगा तो कहीं ना कहीं मेरे देशवासी की मदद होगी, आपकी मदद होगी। आप मेरा प्रोडक्ट खरीदोगे तो कहीं ना कहीं मुझे पैसा मिलेगा और मैं उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए चार लोगों को, भारतीय लोगों को रोजगार देता हूँ। तो उन्होंने इस पॉइंट ऑफ व्यू से कहा। क्लियर है? तो आपको पता है सामान बनाने वालों ने क्या किया, अपने प्रोडक्ट में made in India, made in India लिखना चालू कर दिया, क्योंकि उनको पता है कि मोदी जी ने ऐसा कहा है, अगर हम मेड इन इंडिया लिखेंगे, मान लो आप दुकान पे चले गए, किसी प्रोडक्ट में लिखा है मेड इन इंडिया, तो कहीं ना कहीं आपके मन में, मैं ये नहीं कह रहा सबके, पर कहीं ना कहीं आपके मन में ऐसा जागेगा फीलिंग कि यार मुझे ये वाला प्रोडक्ट लेना है। क्यों? क्योंकि ये मेड इन इंडिया है।
बात समझ रहे हो ना क्लास, क्या कहना चाह रहा हूं मैं? तो यानी कि जो भी इन्वायरमेंट में चेंज आएगा उसको हम लोग क्या करेंगे, अडॉप्ट करेंगे। Is it clear class? कोई दिक्कत परेशानी किसी को? कैरेक्टरिस्टिक्स, फीचर, कैरेक्टरिस्टिक्स और इंपॉर्टेंस क्लियर हो गए। Management principles are those scientific decision which provide guidelines to the manager so that they can take social responsibility. और उसके बाद class meeting changes in the environment और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। आते हैं नेक्स्ट। अब हेनरी फेयोल, जैसे क्लास साइंस में साइंटिस्ट होते हैं, क्लास economics में इकोनॉमिक्स होते हैं, तो मैनेजमेंट लेवल पे जो एक्सपर्ट लोग होते हैं ना, वो क्या करते हैं, मान लो कि उन्होंने बहुत स्टडी किया एम्प्लॉयज़ के ऊपर, काफ़ी एक्सपेरिमेंट किया, देखा लोगों का बिहेवियर स्टडी किया और उसके बाद रूल्स बनाए, कंटिन्यूअसली अपनी लाइफ में सक्सेस भी किया हर जगह से। मान लो कि मान लो मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो मैं पढ़ाते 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 दस साल मतलब नौ साल हो गए, अभी मान लो दस साल पंद्रह साल बीस साल और पढ़ाया, तो मुझे काफ़ी इस फील्ड में एक्सपीरियंस हो गया, मुझे कमज़ोर कमज़ोर बच्चों को पास कराने का तरीका मिल गया कि उनको कैसे मोटिवेट करना है, उन्हें कैसे उनको मतलब कि उनके गोल को अचीव करने में मदद करना है। तो फिर मैं उस हिसाब से क्लास कुछ गाइडलाइंस बना दूंगा और जिसको सब लोग क्लास क्या करेंगे, अप्रूव करेंगे, तो वो चीज़ें जो है क्लास कहीं ना कहीं लोगों की मदद करेगा। उसी तरीके से हेनरी फेयोल ने अपनी क्लास अ, मतलब कि अपनी लाइफ में जो भी उन्होंने सीखा है उसको क्लास अपनी किताब में लिख रखा है और उस किताब से उठाया गया है चौदह ऐसे सिद्धांत, चौदह ऐसे प्रिंसिपल्स। अगर आप उन प्रिंसिपल को फॉलो करोगे तो आपको कहीं ना कहीं मदद मिलेगा। लेकिन ध्यान रखना, ब्लाइंडली आप इन प्रिंसिपल्स को नहीं लगा सकते, आंख बंद करके नहीं लगा सकते। सिचुएशन टू सिचुएशन ये वेरी करता है, क्योंकि आप सबको पता है मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स जो है वो फ्लेक्सिबल इन नेचर है। ओके, चलो तो आते हैं सबसे पहले class. Henri Fayol was a French mining engineer. Class French में मतलब माइनिंग इंजीनियर थे। बॉर्न हुए थे 28 जुलाई 1841 में, ज़्यादा डिटेल इनकी नहीं जाननी, इस्तानबुल टर्की में। और उन्होंने एक बहुत किताब लिखी है जो बहुत फेमस है, Henri Fayol's classic general and industrial management. अब उन्हीं किताब को, उन्हीं किताब में से कुछ प्रिंसिपल्स हम लोगों ने यहाँ उठा रखे हैं। और हेनरी फेयोल को कहा जाता है फादर ऑफ मैनेजमेंट। ध्यान रखना, हेनरी फेयोल को क्या कहा जाता है, father of management studies and thought. Here are 14 principles of the management given by Henri Fayol. अब उन्होंने 14 प्रिंसिपल में जो सबसे पहला प्रिंसिपल दिया है वो है division of work. Henri Fayol साहब कहते हैं कि आप किसी एक इंसान को सारा काम मत दो, काम का बंटवारा करो, काम को डिवाइड करो। कहने का मतलब क्या है कि आप अपने टोटल वर्क को, आप अपने टोटल वर्क को छोटे-छोटे पार्ट में बांट दो।
और एक इंसान को सिर्फ एक ही काम दो। समझ रहे हो बात को? अपने टोटल वर्क को आप छोटे छोटे पार्ट में बांट दो और एक इंसान को सिर्फ एक ही काम दो, matching to his skills and qualification. और उसको जो आप काम दे रहे हो वो उसकी क्वालिफिकेशन को देख के, उस काम में उसका इंटरेस्ट है कि नहीं, उसमें उसकी एबिलिटी है कि नहीं, उसके पास उस काम को करने लायक डिग्री है कि नहीं, ये सारी चीज़ें देख के उसको दो। एक एक इंडिविजुअल को छोटा छोटा काम दो आप। कभी एक ही इंसान को सारा काम मत दे देना, वो ओवर बर्डन फील करेगा, वो काम को नहीं कर पाएगा। ओके, तो इसमें लिखा है according to this principle the total work is divided into small units and one person is to assign only one unit of work matching to his skills, qualification, interest and experience. This leads to specialization and improve efficiency. तो ये क्लास स्पेशलाइजेशन है, यानी कि उस काम में एक्सपर्ट हो जाएगा और एफिशिएंसी बढ़ेगी। Consequences of violation of this principle, यानी कि इस प्रिंसिपल के वायलेशन के कारण क्या हैं। तो सबसे पहला कारण क्या है क्लास, अगर आपने, अच्छा सुनो, वायलेशन मतलब क्या होता है कि अगर आपने इस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं किया, आपने सारा का सारा काम किसी एक इंसान को दे दिया, आपने ये वाला जो प्रिंसिपल है वो फॉलो नहीं किया, तो उसके कारण क्या होंगे, ध्यान रखना। अगर आपने ये वाला प्रिंसिपल फॉलो नहीं किया तो पहला प्रॉब्लम क्या होगा, lack of efficiency. Class lack of efficiency का मतलब है आप काम को बहुत ज़्यादा वेस्टेज करोगे काम में रिसोर्सेज का। क्लियर है? अब एक इंसान सारे काम एक्सपर्ट तो होगा नहीं, तो रिसोर्सेज का वेस्ट होगा। Chances of duplication of work, एक ही काम दो लोग कर दें, इसका भी चांस है अगर सबका काम फिक्स ना हो। कोई भी इंसान स्पेशलाइज नहीं रहेगा। अगर आप एक छोटा काम करते हो, बार बार उसी काम को करोगे तो आप उस काम में एक्सपर्ट हो जाओगे, लेकिन यहाँ पे कोई स्पेशलाइजेशन नहीं रहेगा और आपका जो गोल है वो भी कहीं ना कहीं देर में अचीव होगा। तो ये है क्लास वायलेशन। अगर आप इन प्रिंसिपल्स को फॉलो नहीं करोगे तो ये प्रॉब्लम होगी। कोई दिक्कत है क्लास यहाँ तक? तो ये पहला पॉइंट है डिवीजन ऑफ वर्क के काम का जो होना चाहिए क्लास वो क्या होना चाहिए, डिवीजन होना चाहिए, बंटवारा होना चाहिए। क्लियर है यहाँ तक? ए पॉइंट मतलब लैक ऑफ एफिशिएंसी। आप सबको पता है ना एफिशिएंट और इफेक्टिवनेस क्या होता है। इफेक्टिवनेस मतलब काम को टाइम पे पूरा करना और एफिशिएंसी मतलब रिसोर्सेस को विदाउट वेस्ट काम को करना। लेकिन अगर क्लास आपको सारा काम एक ही बार दे दिया जाएगा तो कहीं ना कहीं रिसोर्सेस का वेस्टेज होगा, आप रिसोर्स को वेस्ट करोगे कहीं ना कहीं, तो ये इसमें प्रॉब्लम होगी अगर आप इस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करते तो। ठीक है, सेंट्रलाइजेशन डिसेंट्रलाइजेशन नहीं है इसमें, आप लिखना चाहो लिख सकते हो, लेकिन सिलेबस कहता है कि आप पॉइंट टू पॉइंट लिखो, तो बेहतर है कि आप पॉइंट टू पॉइंट लिखो, वैसे लिख सकते हो आप।
Next class, authority and responsibility. सबसे पहली बात आपको पता होना चाहिए, अथॉरिटी मतलब होता क्या है? अथॉरिटी मतलब होता है power to take decision. Authority का मतलब बच्चों क्या होता है? Power to take decision. Authority मतलब है डिसीजन लेने का पावर। क्लियर है क्लास? उसको बोलते हैं अथॉरिटी। लोग कहते हैं भाई मेरे पास अथॉरिटी है, मेरे पास पावर है। और रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब क्या है क्लास? आपको पावर क्यों दी गई है? ताकि आप अपनी जिम्मेदारी को पूरा कर सको। एग्जाम्पल, मुझे कोई कॉन्ट्रैक्ट मिला, मुझे कॉन्ट्रैक्ट मिला सौ जीन्स बनाने का, सौ जीन्स बनाने का मुझे कॉन्ट्रैक्ट मिला। अब मैं तो सारा काम करूंगा नहीं, तो मैंने मैनेजर को बुलाया, मैंने मैनेजर से कहा मैनेजर तुमको सौ जीन्स बनाना है, तो ये क्या है? ये अथॉरिटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है? बोलो फटाफट। मैंने कहा तुमको सौ जीन्स मुझे बना के देना है थर्टी डेज के अंदर, तीस दिन के अंदर सौ जीन्स बना के देना है। बोलो ये अथॉरिटी है रिस्पॉन्सिबिलिटी है? फटाफट बताओ। मैंने उसको बोला कि भाई तुम्हें ये काम पूरा करके देना है तीस दिन के अंदर। वेरी गुड, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। अर्श अथॉरिटी कैसे हो गया भाई? इसमें कौन सा मैंने पावर दे दिया उसको? शिवांगी अथॉरिटी कैसे हो गया? मैंने कोई पावर दिया है क्या उसको? रवि, सौम्या, नकुल करेक्ट है। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तुम्हें जिम्मेदारी दी गई है, तुम्हें काम करके देना है, ये अथॉरिटी थोड़ी है। अब सुनो मेरी बात, अब उसने बोला मैनेजर ने कि सर मैं कैसे करूंगा, हमारे पास तो एम्प्लॉय नहीं है। तो मैंने बोला कि तुम जितने एम्प्लॉय हायर करना चाहते हो, तुम जितने एम्प्लॉयज हायर करना चाहते हो हायर करो, ठीक है। जितना जहां से, जहां से तुम रॉ मटेरियल खरीदना चाहते हो वहां से खरीदो रॉ मटेरियल, पैसे लो मुझसे, लेकिन काम को पूरा करके दो क्लास। इसको क्या बोलेंगे? अथॉरिटी। अब मैंने उसे पावर दे दिया कि वो किसको रखेगा, किसको निकालेगा, माल कहां से खरीदेगा, ये पावर है। अगर बच्चों मैं सिर्फ उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दूं, अथॉरिटी ना दूं, या रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा दे दूं, पावर कम दूं, तो क्या वो अपने गोल को अचीव कर पाएगा? क्या वो काम कर पाएगा? नहीं, वो ओवर बर्डन फील करेगा। और बच्चों अगर मैं ज्यादा पावर दे दूं तो क्या करेगा वो? अगर मैं ज्यादा पावर दे दूं तो मिस यूज करेगा पावर का। अगर मैं ज्यादा पावर उसको दे दूंगा तो वो पावर को मिस यूज करेगा, ध्यान रखना। तो अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रिंसिपल कहता है कि अगर आप किसी को पावर देते हो तो उसको जिम्मेदारी भी दो, और पावर और जिम्मेदारी, अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी दोनों में एक बैलेंस होना चाहिए। अगर आपने उसे ज़्यादा पावर दे दिया, आपने उसको ज़्यादा पावर दे दिया तो वो पावर का गलत इस्तेमाल करेगा, और अगर आपने उसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी, अगर आपने उसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी क्लास, तो वो क्या करेगा, ओवर बर्डन फील करेगा और काम को पूरा नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर आपने इस प्रिंसिपल को वायलेट किया, ज़्यादा पावर दे दिया या जो भी कुछ भी किया आपने, तो होगा क्या, ज़्यादा पावर दिया तो ये मिसयूज़ करेगा और कम पावर दिया तो ओवर बर्डन फील करेगा, और ओवर, ओवर बर्डन फील करेगा तो क्या होगा, वो काम को देरी से करेगा। तीसरा प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन। आप लोगों को सिर्फ यही लगता है बच्चों को कि डिसिप्लिन का मतलब होता है, अ, शांत बैठना। क्लास में होती है ना मैडम सर बोलते हैं बेटा डिसिप्लिन में रहो। बच्चों मैं आपको एग्जैक्ट मीनिंग बताता हूँ, किसी भी काम को करने का जो प्रॉपर तरीका है, अगर आप उस प्रॉपर तरीके से उसे करते हो तो आप डिसिप्लिन हो। एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, बेहतर समझ आएगा। अगर क्लास के अंदर एक मैडम पढ़ा रही है, आपके सर पढ़ा रहे हैं क्लास के अंदर, ठीक है, और आप बैठे हुए हो और पढ़ रहे हो, तो आपको समझ आएगा अच्छे से? सर बिल्कुल आएगा। अगर आप बैठे हो ना, आप लेट जाओ क्लास में और फिर उसको अच्छे से समझो, क्या तो भी समझ आएगा? बिल्कुल समझ आएगा। पर क्या क्लास के अंदर लेट के पढ़ना सही है? बिल्कुल नहीं, सही नहीं है। आप समझ आएगा आपको, टीचर की बात सुनाई देगी, समझ आएगा, लेकिन नहीं। आप क्लास के अंदर अगर जीन्स पहन के, टॉप पहन के जाओ या शर्ट पहन के जाओ, ट्राउज़र पहन के जाओ क्लास के अंदर, तो भी तो आप पढ़ सकते हो। क्या ज़रूरी है कि स्कूल ड्रेस में आना? नहीं। लेकिन अगर आप स्कूल ड्रेस में नहीं जाते तो क्या ये डिसिप्लिन है? बिल्कुल नहीं। अगर आप सुबह प्रेयर नहीं करते, आँख खोल के खड़े रहते हो, यहाँ वहाँ बातें करते हो, मुंह बंद कर करके धीरे धीरे, क्या ये नहीं? तो डिसिप्लिन का मतलब क्या है? जिस काम को जैसा करने के लिए बोला गया है आपको उसी तरीके से करना। मैनेजमेंट प्रिंसिपल में फेयोल साहब कहते हैं डिसिप्लिन जो है वो कहीं ना कहीं रेस्पेक्ट है, किसके लिए? रूल एंड रेगुलेशन के लिए फॉर द ऑर्गेनाइजेशन। तो जो भी ऑर्गेनाइजेशन के रूल रेगुलेशन आपको रेस्पेक्ट करने है उसकी, it is required every level. क्या, क्या डिसिप्लिन सिर्फ टॉप लेवल को करना है? क्या स्कूल में बच्चों को ही डिसिप्लिन करना है क्या? नहीं, टीचर्स को भी डिसिप्लिन करना है। टाइम पे क्लास के अंदर एंटर करना है, टाइम से क्लास के अंदर लीव करना है, बच्चों को बराबर ट्रीट करना है, क्लास के अंदर आके दूसरे टीचरों की बुराई नहीं करनी, अपने ट्यूशन में बुलाने के लिए बच्चों को फोर्स नहीं करना, उनको पढ़ाना है, समझाना है हर एक बच्चे को, ना कि क्लास के आगे के चार बच्चों को। तो सुपीरियर यानी कि मालिक, सबॉर्डिनेट यानी कि उसके नीचे जो काम कर रहा है। तो superior and subordinate both have to maintain discipline. Discipline आपको भी चाहिए, डिसिप्लिन मेरे को भी चाहिए। डिसिप्लिन सुपीरियर मतलब ऊपर एम्प्लॉयर और सबॉर्डिनेट मतलब नीचे, सबको डिसिप्लिन चाहिए। अगर डिसिप्लिन में काम होगा तभी सिस्टमेटिक तरीके से काम चल पाएगा। कंपनी में आने का टाइम जो है उसी में आए, उसी में जाएं, डिसिप्लिन तरीके से काम करें, रिसोर्सेज का वेस्ट ना करें, अपने लिए ना सोचें, अपने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सोचें। In the organisation and improve efficiency, sometime organisation may put penalty. कई बार क्या होता है कि पेनल्टी लगा देती है कि अगर आप डिसिप्लिन को मेंटेन नहीं करते तो। तो कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ वायलेशन, कारण क्या है? ये तीन कारण है। सबसे पहला जो है, सबसे पहला जो है वो क्या, सबसे पहला जो कारण है वो है डिले इन वर्क, यानी काम में देरी। अगर आप डिसिप्लिन को फॉलो नहीं करते तो काम में क्लास क्या होगी, देरी। डिसिप्लिन अगर आप फॉलो नहीं करोगे तो क्या होगा, फिर काम में देरी होगी। भैया आप अगर तरीके से काम नहीं करोगे देरी होगी, रिसोर्सेस का वेस्ट होगा और क्योस और कंफ्यूजन। क्लास क्योस का मतलब एक तरीके से अनबन, लड़ाई झगड़े और एक दूसरे में कंफ्यूजन रहेगा अगर आप डिसिप्लिन को फॉलो नहीं करते। आ रहा है क्लास सब? देखो आज संडे है, प्लीज़ हर कोई खुद से आप क्लास बोलो कि आज हमें ये जितना भी मैंने पढ़ाया है उसे बहुत अच्छे से ख़त्म करना है। It will take just one hour to finish this chapter, एक घंटा लगेगा। नोट्स मैंने आपको दे रखे हैं, आप एक घंटा लगा के आज ही ख़त्म कर दो। ज़िंदगी में, पूरी ज़िंदगी में, चाहे I S I P S करो, चाहे सी ए करो, चाहे कोई भी कोर्स कर लो, ज़िंदगी में एक बात हमेशा ध्यान रखना, रोज़ का पढ़ाया हुआ रोज़ पढ़ लो, बस ख़त्म। उसके बाद मजे लो, कुछ भी करो। आज जो टीचर ने पढ़ाया आज पढ़ लो, जितनी जल्दी ख़त्म करोगे फिर फ्री हो, फिर गेम खेलो, दोस्तों से चैटिंग करो, घूमो फिरो, whatever you can do, लेकिन काम ख़त्म करने के बाद। अगर आपने काम इकट्ठा किया, ध्यान रखना कभी वो काम पूरा नहीं हो पाएगा। ओके, तो आज ख़त्म कर देना इस चैप्टर को। चौथे प्रिंसिपल में है, मुझे चौदह और कराने हैं, टाइम हो रहा है, फटाफट देखते हैं। Unity of command. Plus command समझते हो क्या होता है? कमांड क्योस मतलब क्या है कि जब अ, मतलब कि लड़ाई झगड़ा होते हैं ना, कंफ्यूजन, जो मतलब आप और हम में कुछ अनबन हो गई, क्योस हो गया, आप कुछ कह रहे हो मैं कुछ कह रहा हूँ, वो चीज़। चलो यूनिटी ऑफ कमांड, क्लास ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल। ये कहते हैं कि आपको सिर्फ एक ही सुपीरियर से सुनना है, कमांड जो लेनी है, इंस्ट्रक्शन जो लेना है ना, वो एक ही सुपीरियर से लेना है। अगर जो है एक ही सुपीरियर से आप क्या कर सकते हो, इंस्ट्रक्शंस को लोगे, मालिक जो है वो एक ही सुपीरियर होगा। It means subordinate must report only to one superior. If he is receiving order from more than one boss then he will get confuse. अगर एक से ज्यादा बॉस से वो इंस्ट्रक्शन को लेगा तो वो कंफ्यूज हो सकता है and not be able to understand that whose order must be executed first. तो वो क्लास कंफ्यूज हो जाएगा कि किसके ऑर्डर्स को लो। मान लो एक मालिक, एक सुपीरियर ने उसे कुछ कहा, समझ रहे हो बात को, और फिर दूसरे सुपीरियर ने उससे और कुछ कहा, तो वो दोनों में से किसी की भी बात को फॉलो नहीं करेगा। एक से बोल देगा कि मैं इसलिए काम नहीं कर पाया क्योंकि दूसरे ने बोला था, और दूसरे से बोल देगा मैं इसलिए काम नहीं कर पाया क्योंकि पहले ने बोला था। तो कहने का मतलब क्लास ये है कि आपको जो सुनना है ना बॉस से, वो सिर्फ किसी एक ही आपने सुपीरियर से इंस्ट्रक्शन को लेना है। अच्छा, कभी-कभी होता है क्या आप लोगों के साथ कि मान लो आपके सर ने बोला अकाउंट्स वाले ने कि आज टेस्ट है और कोइंसिडेंस उसी दिन इको वाले ने भी बोल दिया आज टेस्ट है, तो आप दोनों में से किसकी सुनोगे? तो आप बोलोगे ना कि अकाउंट्स वाले से सर इको वाले ने दिया, इको वाले से बोलोगे अकाउंट वाले ने दिया, दोनों कैंसिल कर दोगे, दोनों को टेस्ट क्या कर दोगे आप, कैंसिल कर दोगे। समझ रहे हो बात को? तो कहने का मतलब ये है कि आपको जो इंस्ट्रक्शन लेना है ऑर्गेनाइजेशन में वो एक ही बॉस से लेना है, अलग-अलग बॉस से नहीं लेना। अगर, अगर ऐसा हुआ तो क्लास कहीं ना कहीं उसमें मैनेजर्स के बीच भी लड़ाई झगड़ा होगा, कंफ्यूज होगा मैनेजर्स के बीच, और आप भी कोई काम को पूरा नहीं कर पाओगे कि हम किसकी सुने। The principle of management help manager to improve effectiveness. Time पे काम पूरा होगा, ये प्रिंसिपल कहता है, टाइम पे तभी पूरा होगा जब एक ही बॉस की सुनोगे आप। नो ईगो क्लैशेस, कहीं ना कहीं उनके बीच क्लास जो ईगो क्लैशेस है वो नहीं होगा। And no confusion in the mind of subordinate, तो सबॉर्डिनेट के माइंड में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा, वो कंफ्यूज नहीं रहेगा मैं किसकी सुनूं। एक मालिक ने बोला ये वाला काम करो, दूसरा मालिक कहता नहीं ये छोड़ दो दूसरा काम करो, तो वो किसकी सुनेगा, काम में देरी होगी और ईगो क्लैशेस भी होगा मैनेजर्स के बीच। अगर लेकिन आप इस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करते, यानी कि आप जो है वो एक ही कमांड नहीं अलग-अलग सब लोग कमांड दे रहे हैं, तो उसमें घाटा क्या होगा? सबसे पहली बात confusion in the mind of subordinate, मतलब कि एम्प्लॉयज़ के माइंड में कंफ्यूजन रहेगा, ईगो क्लैशेस, लड़ाई झगड़े होते रहेंगे class, subordinate will give excuses, subordinate जो है वो एक्सक्यूज देगा, बहाने देगा कि अरे भाई मैं तो इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि दूसरे मालिक ने मुझे ये कह दिया था, और कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में डिसिप्लिन मेंटेन नहीं रहेगा। Unity of direction, class direction मतलब दिशा। अगर मान लो ये आपका गोल है, क्लियर है, ये आपका मान लो गोल है, कोई कहीं जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है, कोई एम्प्लॉय कहीं जा रहा है, कोई यहाँ जा रहा है, कुछ लोग गोल की तरफ जा रहे हैं, तो क्या ऑर्गेनाइजेशन का गोल अचीव हो पाएगा अगर सब लोग अलग-अलग डायरेक्शन में, अलग-अलग दिशा में चलने लगे तो? मैं कंपनी में जा रहा हूँ, मेरा एम है कि इस बार मुझे एक अच्छे, अच्छे से काम करके पैसा कमा लेना है ताकि मैं एक गाड़ी खरीद सकूँ। दूसरे का एम है कि मैं जो है इसलिए काम अच्छे से कर रहा हूँ ताकि मैं जो है वो घर खरीद सकूँ। कोई तीसरा कह रहा है भाई मैं तो बस एंजॉय करने के लिए काम कर रहा हूँ। कोई कह रहा है नहीं यार जो कंपनी का टारगेट है वो अचीव करना है। तो यार ऐसे अलग-अलग अगर अपना गोल लेके चलोगे ना तो ऑर्गेनाइजेशन का गोल अचीव नहीं हो पाएगा। आप सबको एक ही रास्ते में चलना है और वो है ऑर्गेनाइजेशन का गोल अचीव करना। कभी भी ऑर्गेनाइजेशन का गोल अचीव करने के लिए काम करना चाहिए, ना कि खुद के गोल। अच्छा सर ऐसे तो हमारा नुकसान, बेटा नुकसान नहीं है आपका। अगर कंपनी तरक्की करेगी तो क्या एम्प्लॉय तरक्की नहीं करेंगे? क्या कंपनी आपके बारे में नहीं सोचेगी? बिल्कुल। और साथ में कंपनी को भी सलाह दी जाती है कि भाई तुम एम्प्लॉय के बारे में सोचो, क्योंकि एम्प्लॉय ही सबसे इंपॉर्टेंट असेट है। तो ध्यान रखना, कभी भी अगर इसमें केस स्टडी के नाम से लिखा आ जाए वन यूनिट वन प्लान, या वन हेड वन प्लान, तो समझ जाना क्लास, उसको कहते हैं यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। पहले एक ही दिशा में चलना है। अगर आप इस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करोगे तो ऑर्गेनाइजेशन गोल अचीव नहीं होगा, तालमेल जो है वो कम हो जाएगा। सब लोग अलग-अलग जगह जाएंगे तो तालमेल कैसे होगा? ये तालमेल तो तभी बैठेगा ना जब सब एक ही साथ जा रहे हो। वेस्टेज ऑफ एफर्ट, आपके रिसोर्सेज और आपके एफर्ट जो है वो वेस्ट होगा। अगला है subordination of individual interest to general interest. बच्चों ध्यान से सुनो, आपको खुद का इंटरेस्ट सेक्रीफाइस कर देना है। किसके लिए? जनरल इंटरेस्ट के लिए, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन के लिए। खुद के गोल को भूल जाओ, कंपनी के गोल को अचीव करने के लिए सेक्रीफाइसेस करो, ये बोला जाता है। According to this principle, individual goal is to be sacrifice for the achievement of organisation goal of the individual must be directed towards the achievement of goal. तो इंडिविजुअल को अपने गोल के पीछे नहीं भागना है, ऑर्गेनाइजेशन के गोल के पीछे भागना है। Manager must take all the decision in the organisation by giving the priority to the organisation interest. तो जो भी मैनेजर है उसे कंपनी के इंटरेस्ट के लिए काम करना है and not his personal interest. उसे पर्सनल इंटरेस्ट के लिए काम नहीं करना। This also improve the coordination. अगर क्लास ये करेंगे तो तालमेल बढ़ेगा और गोल भी अचीव होगा। लेकिन अगर आपने इसको फॉलो नहीं किया तो क्लास गोल अचीव नहीं होगा और एम्प्लॉय को लॉन्ग रन में लॉस भी होगा। यानी कि लंबे समय में, देखो मेरी बात सुनो, आज अगर तुम अपने बारे में सोचोगे तो मे बी तुम आज ज़्यादा पैसा कमा लोगे, लेकिन कल को तुम्हें लॉस होगा। क्यों? कल को तुम्हारी कंपनी डूब जाएगी, कंपनी बंद हो जाएगी, तो अल्टीमेटली कंपनी डूबेगी, कंपनी घाटे में जाएगा, तो तुम्हारा भी घाटा होगा। अच्छा, मैं आपको उसके दो बहुत बेस्ट एग्जाम्पल देता हूँ, बहुत अच्छा कोरिलेट करोगे। मैं मान लेता हूँ कि मैं एक इंजीनियर हूँ और सरकारी इंजीनियर हूँ, ठीक है। सरकार ने मुझे बोला कि आपको ये सड़क बनानी है, सड़क बनानी है, ठीक है। तो सड़क के लिए क्या चाहिए? रॉ मटेरियल जो भी चाहिए उसके अंदर, मान लो सीमेंट चाहिए क्लास, या फिर रोड़ी बदरपुर, जो भी उसके अंदर जो मटेरियल वो चाहिए। तो मैं गया दो लोगों के पास, ठीक है। एक तो मेरा खुद का भाई है, एक मेरा खुद का भाई है, तो मैं अपने भाई के पास चला गया। मैंने कहा भाई तू मुझे कितने में देगा माल, मुझे माल चाहिए सड़क बनाने के लिए। उसने बोला मैं आपको माल दे दूंगा तीन करोड़ में। फिर मैं गया किसी दूसरे के पास, मैंने कहा ये कोई अदर है, मैंने कहा तुम माल कितने में दोगे? वो कहता मैं आपको माल दे दूंगा ढाई करोड़ में। तो मैंने कहा मैं क्यों दूसरों से खरीदूं माल को, मैं अपने भाई से खरीदता हूं, मेरे भाई को फायदा होगा। तो मैंने रॉ मटेरियल अपने भाई से खरीदा। सरकार को कितने का नुकसान पहुंचा दिया? पचास लाख का। क्यों? क्योंकि मुझे सस्ते में माल मिल रहा था, लेकिन मैंने माल सस्ते में नहीं खरीदा, मैंने माल महंगे में खरीदा। क्यों? क्योंकि मेरा भाई है और मे बी ये मुझे भी पचास लाख में से कुछ दे दे। तो इसलिए मैंने क्या किया, अपने फायदे के लिए मैंने ऑर्गेनाइजेशन का घाटा करा दिया, अपने फायदे के लिए मैंने ऑर्गेनाइजेशन का नुकसान करा दिया, जो कि मुझे नहीं करना चाहिए था। यानी मुझे अपने खुद के गोल को छोड़ना चाहिए था। किसके गोल को अचीव करने के लिए? ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करने के लिए।
सबको आ रहा है समझ? एक और एग्जांपल देता हूँ। मेरे घर में एक फैमिली फंक्शन है, मान लो मुझे, अ, जो मेरा फैमिली फंक्शन है वो मान लो मुंबई में है, ठीक है, और मैं रहता हूँ यहाँ पे नोएडा में, यानी कि उत्तर प्रदेश में। तो मुझे निकलना है, आज ही आज निकलना है, आज शाम को निकलना है। लेकिन शाम को बॉस का फ़ोन आ गया। बॉस कहता है कि एक इमरजेंसी हो गई है ऑर्गेनाइजेशन में, आपकी ज़रूरत है बहुत ज़्यादा। तो बच्चों मुझे अपनी ट्रिप कैंसिल करनी पड़ेगी मुंबई की और मुझे सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन के पास जाना पड़ेगा। कहने का मतलब ये है क्लास कि खुद के गोल को आपने सेक्रीफाइस करना है, किसके लिए? ऑर्गेनाइजेशन के लिए। आप हमेशा क्लास ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सोचोगे और तभी ऑर्गेनाइजेशन जो है कहीं ना कहीं इंप्रूव करेगा और बाद में आपका भी भला होगा। इसको बोलते हैं subordination of individual interest to general interest. अगला रेम्यूनरेशन टू पर्सन। यार कम से कम एम्प्लॉय को इतना पैसा तो दो कि अपना घर बार चला सके, एक कॉम्पिटिटिव सैलरी दो, यानी कि आप जो सैलरी दे रहे हो वो एक अच्छी सैलरी है ताकि वो कहीं भी, भी ये ना सोचे कि मैं ये कंपनी छोड़ के कहीं और काम कर लूँगा। According to this principle management must be paid fair remuneration. देखो रेम्यूनरेशन मतलब होता है उसकी मेहनत का पैसा यानी सैलरी, उसको अच्छी सैलरी दो उसको ताकि सेटिस्फाई रहे। अनसेटिस्फाइड पर्सन कभी भी अपना बेस्ट कंट्रीब्यूट करेगा? बोलो अगर कोई अनसेटिस्फाइड है तो क्या वो अच्छे से कंट्रीब्यूट करेगा? नहीं करेगा। This will motivate employees to perform with their best ability. इंसान को अगर अच्छा पैसा दोगे तो अपनी बेस्ट एबिलिटी से परफॉर्म करेगा, लेकिन अगर ऐसा नहीं किया आपने, इस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं किया, आपने कहा यार पैसे बचाते हैं चलो कम दे देते हैं पैसे इसको। स्कूल वाले करते क्या हैं, सस्ते सस्ते टीचरों को हायर करते हैं ताकि उन्हें कम पैसा देना पड़े, लेकिन वो ये भूल जाते हैं क्लास कि इससे उन्हीं के स्कूल का रिजल्ट खराब होगा और बच्चा कल को किसी और को रेफरेंस नहीं देगा उस स्कूल के लिए। लेकिन उनको सस्ते सस्ते टीचर चाहिए तो स्कूल वाले उन्हीं टीचर को हायर कर लेते हैं और सस्ते में, और उनसे कहते हैं कि आप उन्हीं बच्चों को दोबारा पैसे लेके ट्यूशन पढ़ाओ और पैसे कमाओ, लेकिन हम आपको पैसे कम ही देंगे। पैसे कमाना है तो ट्यूशन से कमाओ। जैसे सरकार पुलिस वालों से ये कह दे कि हम आपको तनख्वाह कम देंगे, आप पैसा जो है घूस से कमाओ ना, आप घूस लो, तो पुलिस वाले क्या करेंगे फिर घूस लेना चालू करेंगे। तो कहीं ना कहीं ये प्रेशर ऊपर से आ रहा है। सिमिलरली आप उन्हें अच्छा पैसा दो ताकि वो बेस्ट एबिलिटी से परफॉर्म करें। एक अच्छा अगर आ, मतलब उसको पैसे अच्छे दोगे ना तो वो जॉब को छोड़ के नहीं जाएगा, और अगर क्लास अगर उसे अच्छा पैसा नहीं दोगे वो जॉब को छोड़ के चला जाएगा। क्लास सुनो मेरी बात, जॉब को छोड़ने का मतलब होता है एम्प्लॉयज टर्नओवर। अगर एम्प्लॉय जॉब को छोड़ के चले जाते हैं तो उसको बोलते हैं employees turnover. Dissatisfaction and demotivation of employee. Employee dissatisfied हो जाएगा, डिमोटिवेट हो जाएगा, काम अच्छे से नहीं करेगा, रिसोर्सेज का वेस्टेज करेगा। अगला पॉइंट है सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन। ध्यान से समझना, वेरी इंपॉर्टेंट, आगे भी पढ़ाऊंगा आपको। भाई देखो, मैं सारा काम खुद तो कर नहीं सकता।
मुझे काम को नीचे लेवल पे बांटना है, तो जब मैं नीचे लेवल पे काम बांटूँगा ना, तो मैं अपनी कुछ पावर्स को, ध्यान समझना, जो मेरी पावर है वो नीचे लेवल पे बहुत सारे लोगों को थोड़ा-थोड़ा करके बांट दूँगा। इसको बोलते हैं डीसेंट्रलाइजेशन। लेकिन चेक पे साइन करने का काम क्या मैं किसी को दे दूँगा कि भाई ये लो तुम मेरी चेकबुक ले लो, चेक पे साइन कर दो, तुम पेमेंट कर देना, क्या मैं ये काम किसी और को दूँगा? नहीं सर, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट काम है, ये किसी को दोगे तो कोई आपको ही बेच खाएगा, ऐसा काम बिल्कुल मत करना। इसको बोलते हैं सेंट्रलाइजेशन। टॉप लेवल मैनेजर, सुनना मेरी बात, टॉप लेवल के जो मैनेजर होते हैं वो अपनी कुछ पावर को नीचे लेवल पे बांट देते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं डिसेंट्रलाइजेशन। लेकिन कुछ ऐसी पावर है जो अपने ही पास रखते हैं वो लोग, जिसको हम लोग बोलते हैं सेंट्रलाइजेशन। सेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या है? कुछ पावर आप अपने हाथ में रखो, और डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या है कि कुछ पावर आप नीचे लेवल पे बांट दो। क्लियर है यहाँ तक? लेकिन ध्यान रखना, किसी भी कंपनी को पूरी तरीके से सेंट्रलाइज या पूरी तरीके से डिसेंट्रलाइज नहीं होना चाहिए, दोनों का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। क्यों? अगर आप सारा पावर अपने हाथ में रखोगे तो काम ही नहीं हो पाएगा। सारा पावर नीचे दे दोगे तो वो क्या करेगा, पावर का मिसयूज करेगा और कंपनी को ही बेच देगा। तो ध्यान रखना, अगर आप पावर कम दोगे तो वर्कर ओवरलोड, ओवरलोड फील करेंगे, और अगर आप पावर ज़्यादा दे दोगे तो वर्कर उसका मिसयूज करेगा। अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी जैसा ही है। लेकिन अगर आप इसको फॉलो नहीं करते तो क्या होगा, कंप्लीट सेंट्रलाइजेशन करोगे तो काम में बहुत देरी होगी। आप भैया सारा काम खुद करोगे तो काम में देरी होगी। कंप्लीटली डिसेंट्रलाइज करोगे तो अथॉरिटी का क्या हो जाएगा, मिसयूज। स्केलर चेन, ये कहते हैं कि कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आप पास करते हो ना तो ये लाइन बाय लाइन पास होना चाहिए। किसे? Line by line, scalar chain. लेकिन अगर कोई आग लग गई और इमरजेंसी इंफॉर्मेशन पास करना है आपको, तो आप सेम लेवल के जो बंदे हैं वो अथॉरिटी को पास कर सकते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं गैंग प्लैंक। क्लियर है क्लास यहाँ तक? सेम लेवल ऑफ अथॉरिटी के बीच, सेम लेवल ऑफ लोगों के बीच में अथॉरिटी का ट्रांसफर हो सकता है, इसको हम लोग बोलते हैं गैंग प्लैंक, गैंग प्लैंक। चलो पढ़ते हैं स्केलर चेन क्या है। Fayol thinks of the scalar chain as a line of authority, a chain of superior from highest to lowest rank. ऊपर हाईएस्ट, नीचे लोएस्ट। फेयोल कहता है कि ये चेन को हमेशा फॉलो करना है, जो भी इंफॉर्मेशन जानी है वो या तो नीचे से ऊपर तक जाएगी या ऊपर से नीचे तक जाएगी, हर किसी के पास जाना चाहिए, कोई स्किपिंग अलाउ नहीं है। अगर कोई इमरजेंसी है, कोई अर्जेंट इंफॉर्मेशन है, तो उसके लिए क्या कर सकते हो आप, गैंग प्लैंक फॉलो कर सकते हो। यानी कि कहने का मतलब ये है कि कोई शॉर्टकट आप वहाँ पे लगा सकते हो। दिस, अब देखो, अगर आप information line by line pass करोगे तो इंफॉर्मेशन सिस्टमेटिक तरीके से जाएगा। क्लियर है क्लास यहाँ तक?
गैंग प्लैंक का मतलब क्या है कि आप दो लेवल दो लेवल के लोगों के बीच शॉर्टकट में कम्युनिकेट कर सकते हो। कोई इमरजेंसी इंफॉर्मेशन है तो आप शॉर्टकट में इस इस मैनेजर को दे सकते हो। आपको line by line scalar chain को फॉलो करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसको बोलते हैं gang plank. This leads to systematic flow of information and communication. Barrier और गैप may but may delay in action. Clear है क्लास यहाँ तक? तो अगर क्लास इसकी बात करें स्केलर चेन की, तो यह कहते हैं कि इंफॉर्मेशन जो भी है वो लाइन बाय लाइन हर एक इंसान के पास पहुंचनी चाहिए, इंफॉर्मेशन लाइन बाय लाइन। और इसमें कई बार क्या होता है, देरी भी हो जाती है। आप सबको इन्फॉर्मेशन दोगे देरी हो जाती है, तो कभी-कभी जो अर्जेंट इन्फॉर्मेशन होती है आप उसके लिए एक शॉर्टकट ले सकते हो जिसको हम लोग बोलते हैं गैंग प्लान। अर्जेंट इन्फॉर्मेशन के लिए you can take shortcut, that is called gang plan. अगर आप इस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करोगे तो क्या होगा क्लास? सबसे पहली बात, अगर आप इस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करोगे तो कम्युनिकेशन गैप रहेगा, क्लैरिटी नहीं रहेगा अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी का कि कौन कौन ऊपर है कौन नीचे है। प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर, क्लास ये ऑर्डर ऑर्डर जो करता है ना कोर्ट, वही ऑर्डर नहीं है। ऑर्डर का मतलब क्या है, हर चीज़ की सही जगह होनी चाहिए ताकि हर इंसान की या हर सामान की सही जगह होनी चाहिए, ताकि ढूँढने वाला बंदा इजीली जाके उसे ढूंढ ले और वो मिल जाए। उसे ढूँढने में उसका समय और उसकी एनर्जी बर्बाद नहीं होनी चाहिए। कंपनी में मान लो कोई सिलाई करता है, उसे उसे कैंची चाहिए तो कैंची के लिए उसे किसी दूसरी जगह जाकर ढूंढना पड़ता है। ऐसा नहीं होना चाहिए। हर डिपार्टमेंट, हर मैनेजर, हर सामान, उसका एक प्रॉपर प्लेस होना चाहिए ताकि जो भी जिस सामान को ढूंढ रहा है उसे जाके इजीली ढूंढ ले, समय कम से कम लगे और एनर्जी बर्बाद ना हो। लेकिन अगर आप इस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करोगे तो होगा क्या, टाइम खराब होगा, एनर्जी खराब होगी, और जब आपको सही समय पे इंसान को ढूंढना था, बात करनी थी, तो वो इंसान मिलेगा ही नहीं। सरकारी कम सरकारी दफ्तर में जाते हो तो ढूंढते रहते हो, ये वाले सर कहाँ है, ये वाला माल कहाँ से मिलेगा, ये ये कागज़ कहाँ से मिलेगा। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इलेवन पॉइंट सबसे ईजी है और आपको बेहतर समझ आएगा। प्लस इक्विटी का ये मतलब नहीं है कि क्लर्क को भी पचास हज़ार दो, अकाउंटेंट को भी पचास हज़ार दो, चार्टर्ड अकाउंटेंट को भी पचास हज़ार दो, ये मतलब नहीं है। इक्विटी का मतलब क्या है, रूल रेगुलेशन सबके लिए बराबर होने चाहिए। रूल रेगुलेशन, ट्रीटमेंट सबके लिए बराबर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप पियोन से तो बदतमीजी से बात कर रहे हो और जो मैनेजर है उससे अच्छे से बात कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। हर एक इंसान को बराबर बराबर लेवल का ट्रीटमेंट देना चाहिए ताकि हर एक एम्प्लॉय सेटिस्फाई रहे। कोई बायस नहीं रहना है आपको, सबको बराबर लेवल का ट्रीटमेंट करना है। समझ रहे हो बात को? It does not mean to give equal salary to the peon supervisor. It means rule and regulation just same for all level. No discrimination, किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं करना है। Sex, religion, language, caste, belief और नेशनलिटी, किसी भी बेसिस पे आपने एम्प्लॉयज में भेदभाव नहीं करना है। इक्विटी मतलब सबको इक्वल। अरे भाई इक्विटी मतलब इक्वल होता है, इसमें भी दिक्कत है। इक्विटी मतलब इक्वल, इन ऑर्गेनाइजेशन क्लास अगर ऑर्गेनाइजेशन फॉलो करेगा तो एम्प्लॉयज़ का जो मोराल है वो अप होगा। ऑर्गेनाइजेशन का फॉलो करता है एम्प्लॉयज़ का मोराल अप होगा, और अगर वो उसको फॉलो नहीं करेगा तो एम्प्लॉय डिससेटिस्फाई रहेंगे, लोग छोड़ के चले जाएँगे। अनहेल्दी रिलेशनशिप रहेगा किसमें, सुपीरियर में और सबॉर्डिनेट में, यानी कि जो मालिक है और जो एम्प्लॉय है उनके बीच जो रिलेशनशिप रहेगा वो अनहेल्दी रहेगा, लड़ाई झगड़े होंगे, ये सब प्रॉब्लम होगी। ट्वेल्थ पॉइंट जो है वो है stability of tenure of personnel. कहने का मतलब क्या है कि कोई भी एम्प्लॉय जो है उसकी लंबे समय तक वो टिक के काम करे, इस बात का आपने ध्यान रखना है। According to this principle management must provide the feeling of job security. उसको लगना चाहिए कि भाई मेरा जॉब सिक्योर है among the employee. No frequent transfer and termination should take place. उसको जल्दी जल्दी ये नहीं उस ट्रांसफ़र कर दो, उसका टर्मिनेट कर दो, पंद्रह दिन काम किया, दो महीने काम किया, उसका किसी दूसरे डिपार्टमेंट में ट्रांसफ़र कर दिया या उसको जॉब से निकाल दिया, इस तरीके की बातें बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। एक एम्प्लॉय आपके यहाँ काम करता है तो आप ट्रेनिंग में कितना खर्चा करते हो, शुरू में वो कितनी गलतियाँ करता है, मिस्टेक करता है, आप वहाँ इतना सारा खर्चा करते हो, समझ रहे हो बात को। अब उसके बाद वो काम सीखता है, आप उसे निकाल देते हो या वो छोड़ के चला जाता है, वो कहीं और जाके काम करता है किसी दूसरे डिपार्टमेंट में, तो ये बहुत गलत है। इतना कुछ सीखा उसने, रिसोर्सेज का वेस्ट किया, उसके बाद वो कहीं और जाके काम करे, तो इस तरीके से कंपनी को नुकसान होगा। तो आप एम्प्लॉय को मौका दो, उसको ट्रेनिंग दो ताकि वो सेटल करे, वो आपके यहाँ पे दस साल पंद्रह साल काम करे अच्छे से, वो छोड़ के ना जाए। अगर आपने इस प्रिंसिपल को फॉलो नहीं किया, एम्प्लॉय को जल्दी जल्दी निकाल दिया, ट्रांसफ़र कर दिया, तो आपके रिसोर्सेज का वेस्ट होगा, क्योंकि नई जॉब को सीखने में फिर अगला बंदा रिसोर्सेज को वेस्ट करेगा, वो फ्रस्ट्रेट हो जाएगा, डिससेटिस्फैक्शन ऑफ एम्प्लॉय, एम्प्लॉय भी फ्रस्ट्रेट हो जाएगा, मुझे ट्रांसफ़र बार बार हो रहा है, वो काम को छोड़ देगा, और जो न्यू एम्प्लॉय है उसको ढूँढने में भी आपको काफ़ी ज़्यादा समय लगेगा। थर्टीन प्रिंसिपल है इनिशिएटिव। क्लास इनिशिएटिव मतलब ये होता है सिंपल कि आपको अपने एम्प्लॉयज़ को मौका देना चाहिए ताकि वो भी कुछ ना कुछ डिसीजन ले सकें। अगर आप कोई गोल सेट कर रहे हो, टारगेट सेट कर रहे हो, एम्प्लॉयज से पूछ लो क्या आप ये काम कर पाओगे, तो ये चीज़ बेटर होती है। तो फेयोल सजेस्ट करता है कि एम्प्लॉयज़ को एक अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए, मौका देना चाहिए ताकि वो भी कहीं ना कहीं डिसीजन मेकिंग में हमारी मदद कर सके। अच्छा, एम्प्लॉय को आप कोई टारगेट दे रहे हो, उन्हें बुलाओ, बिठाओ, बोलो भाई तुम ये वाला काम कर लोगे क्या, अच्छा अगर हम सब मिलके चाहें तो क्या इस गोल को अचीव कर सकते हैं। जब आप एम्प्लॉय से पूछते हो ना तो एम्प्लॉय को लगता है कि यार मैं भी इसका हिस्सा हूँ, मैं भी इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा हूँ, तो मन से काम करेगा और अच्छे से काम करेगा। और जब उसके अंदर फीलिंग आएगी ना कि बिलोंगिंगनेस की, यार मैं भी इस ऑर्गेनाइजेशन से बिलोंग करता हूँ, मैं भी इस ऑर्गेनाइजेशन का एक हिस्सा हूँ, एक पार्ट हूँ, तो गोल जो है वो ईजिली अचीव हो पाएगा। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते, इनिशिएटिव, एम्प्लॉय कोई सलाह दे रहा है आपको, अरे तू मुझे सिखाएगा, तू नीचे लेवल का एम्प्लॉय है, मैं मैनेजर हूँ, तू मुझे बताएगा काम कैसे करना है, अगर आप ऐसा करोगे तो वो डिमोटिवेट हो जाएगा और कभी भी वो अपनी बेस्ट एबिलिटी से परफॉर्म नहीं करेगा। वो कहेगा मुझे क्या मतलब है, मरने दो, नुकसान होने दो, मैं अच्छे से काम नहीं करूंगा। समझ रहे हो बात को?
Last principle, esprit de corps, कहने का मतलब क्या है? यूनिटी इज स्ट्रेंथ। अगर कभी भी ये लाइन आ जाए, replace I with we, I मतलब मैं, अहंकार से भरा हुआ, वी मतलब हम, तो हमें आई नहीं चाहिए, हमें वी चाहिए, यानी कि हमें ग्रुप में काम करना है। कहने का मतलब क्या है? यूनिटी इज स्ट्रेंथ। ये कहता है यूनिटी इज स्ट्रेंथ। कोई काम अगर करना है तो एक साथ मिलके करना है। अगर आप पांच अलग-अलग लोगों से बोलो कि आपको पांच शूज बनाने हैं तो वो पांच शूज बनाएंगे। इससे अच्छा आप पांच लोगों की टीम बना दो और टीम बना के ग्रुप बना दो और बोलो कि तुमको पांच शूज बनाना है तुम्हारे ग्रुप को, तो ये ग्रुप गोल ज्यादा जल्दी अचीव होगा। अगर इन पांच में से कोई बंदा छुट्टी पे है, जूते बनेंगे चार, लेकिन इनमें से कोई बंदा अगर छुट्टी पे है तो ग्रुप अपने गोल को अचीव करेगा। ग्रुप के अंदर एक मोटिवेशन रहता है, ग्रुप के अंदर आप ग्रुप में पढ़ाई करते हो, कितने अच्छे से पढ़ाई होती है। सिमिलरली ये फाइव शूज बना के देंगे, भले ही कोई छुट्टी पे ही क्यों ना हो। तो कहने का मतलब क्या है, जो ऑर्गेनाइजेशन का ग्रुप गोल है वो अचीव होगा अच्छे से। अगर आप फॉलो नहीं करते तो ग्रुप का गोल अचीव नहीं होगा और एक अकेले इंसान पे स्ट्रेस जो है वो ज्यादा रहेगा। तो एस्पिरिट डी कॉप का मतलब क्या है? म्यूचुअल ट्रस्ट, आपसी भरोसा। एक ग्रुप बना दो और वो टीम स्पिरिट, एक टीम बना दो। जैसे स्कूलों में टीम होती है ना, अलग-अलग टीम, तो टीम बनाओगे, हाउस बनाओगे, ग्रुप एफर्ट होगा, तो group effort is more powerful. एक उंगली से ज्यादा पांच उंगली का कॉम्बिनेशन होता है, तो यहाँ पे आप इजीली अपने गोल को अचीव कर सकते हो, ये मोर पावरफुल रहे। तो ये चौदह प्रिंसिपल हमने खत्म कर दिया। आई होप कि आप ये सारा पढ़ के आओगे और नेक्स्ट क्लास में चैप्टर को फिनिश करेंगे टेलर के प्रिंसिपल के साथ, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास।